हेलो दोस्तों आप सभी का अरवी क्लासेज में स्वागत है क्लास 10 लाइट चेप्टर इंपोर्टेंट एमसी क्यू बेस्ट कोस्टन हमने अभी तक 70 कोस्टन डिसकस कर लिये थे आगे के इस वीडियो हम डिसकस करने जा रहे हैं नेंट्स कोस्टन है 71 वेंदा अब्जेक्ट इस प्लेस्ट बित्विन एफ एफ एड ट्वीड़олжेंट कोनवेक्स लinsi मद्द्रर खागया तो हमारी इमेज कहा बनेगी इसका अकूछ स्थिए और 2 व next question is 72 the image is formed in front of the mirror the image distance will be हमारा जो mirror है mirror के सामने अगर कोई image बन रही है तो हमारी image का sign कैसा होगा तो हमें मालम है अगर mirror के सामने कोई भी image बनेगी तो वो हमारी कैसी होगी next question is 73 a ray of light is traveling from a rare medium to denser medium while entering the denser medium at the point of incidence 8 इस question में यह कहना चाहता है अगर हमारी कोई ray rarer से अगर denser में जाती है तो वो normal की तरफ bend हो जाती है option is B next question is 74 इसका एक फर्मूला है refractive index के term wave length और refractive index के term में तो formula क्या है mu बरावर होता है lambda of vacuum upon lambda of medium तो हमें question में given है 1.5 is equal to 5 into 10 to power 4 अपॉन लेम्डा अपॉन लेम्डा मीडियम जब हम इसे solve करेंगे तो लेम्डा जब हम मीडियम निकालेंगे तो हमारा आएगा 4000 एंग स्ट्रॉं तो option is B नुमेरिकल है solve करने की कोशिश करें नेस्ट कोशन इस सेविंटी फाइब तू थिन लेंस बना फोकल लेंद प्लस 60 एंड अधर फोकल लेंद मैनिस 20 और कैप्ट इन कॉंटेक्ट देयर कमाइंड फोकल लेंद हमारे दो लेंज हैं थनलेंसे सह हैं। उन दोनों को मिलाते हैं तो मिलाने के बाद उनकी फोकल लेंद क्या होती है ये भी हमारा uncoms ए पन आप ऊन अप ब्रावरवर इन question is 76 when light travels from one medium to other whose refractive index is different then which of the given will change तो इसका answer is 76 का ए बेव लेंद ए बेलोसिटी के डिपेंड करता हमारा नेक्स्ट कुशन इस 77 नम्मर ओप इमीज इस ऑफजर्विवल बिट्विन टू पर्लर मिलर एज तो इसका डारेक्ट आंसर है इंफनाइट नेक्स्ट कुशन इस 78 एफ बरावर आरवाई 2 इस बैलेड यह सभी के लिए है कौनवेक्स या हो कॉनकी करते हैं कि अंग्स कुशन इस उन्पने कि मिल इना कौनवेक्स लेंस्ट और यह कन्वेक्स लेंज wires दैन नेस्ट कुष्ण इस बिच आप दा गिविश नॉट ट्रू ओप एन इमिज फर्म बाई या प्लेवर फ्लेज मेरा के लिए इमेज बनती है लेकिन आप संन इसमें नॉट्ट ट्रू है तो इसका आंसर होगा इट इस डिमिश्ट इसकी जो हमारा प्लेज मेर मेर में जो होता ह इरेक्ट मीज बनती है और वर्चुल बनती है और सेम डिस्टेंश पर बनती है यह प्लेन मिलर की प्रॉपर्टी है हमारे नेस्ट कुश्या इस एक्टी वन टू लैंसे ऑफ पावर प्लस थ्री एंड माइनस बंडाय प्लेज इन कॉंटेक्ट दा फोकल लेंथ ओव दी कम्माइन लेंस अब हमें मालूम है कि हमारे पास दो पावर एक पीवन दिया है एंड पीटू दिया है पावर कम्माइन पहले हम क्या करते हैं कम्माइन लेंस की पावर निकालते हैं तो पी बराबर फॉर्मूला होगा पीवन प्लस पीटू तो पी है हमारा थ्री मैनस के बन तो हमारा आंसर है इसकी जो नेट पावर है वह आजाएगी टू डायोप्टर एंड कोशन में पूछा गया है फोकल लेंथ तो फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है हम जानते हैं एफ बराबर हैं अपन पी कब लेंगे सेंटीमीटर में तो हंड्रेड अपन पी की वैल्यू आपकी दो है जमेंसे काटूंगा तो फिप्टी सेंटीमीटर हमारा आंसर आजाएगा एटी वन का आंसर इस सी नेक्स्कूशन इस इटीटो इफ दा फोकल लेंथ ओपा कॉन के मिरर इस फिप्टी सेंटीमीटर टू अप्टीन एन इन इन इनवर्टेड इमीज तू ताइम्स दा इमीज तू ताइम्स दा साइज अफ दा अब्जेक्ट शुड बी प्लेस्ट एट ध्यान देंगे हम को स लेंथ दी है फोकल लेंथ हमारे लिए कौन के मिरर में मालूम है जो फोकल लेंथ दी जाती है तो वह हमारी किस में होती है माइनस में होती है एंड टू अब्टेन एन इर्वर्टेड इमेज टू टाइम्स दा साइज अब दी ऑब्जेक्ट एम की जो वैल्यू दी गई है को माइनस के टू दीख हुई है तो हमसे कोशन पूछ रहा है कि आप जो है ऑब्जेक्ट सुड़ भी प्लेस्टेक्ट मीस यू वता दो तो कोशन को हम ध्यान से समझें तो एप की वैल्यू हम माइनस की फिप्टी लेंगे एम की वैल्यू माइनस के टू हमें मालूम है एम बराबर होता है माइनस के बी जêtre को यू. माइनस से माइनस काड़ देंगे तो हमारे पास आजाएगा बी वराबर टो यू तो हमें व्याली पता चल गई टो यू 음 की मालूम है यू को हम यू ही लेंगे तो हम फ़र्मूला लगाएंगे है इसमे है मेर्गा बेल्पाष मेर ू लगाएंग धर्मिरस फर् नेस्ट कुस्टन इटी टू अब फोकल लेंध ऑप कॉन के मरेज 50 cm तो अप्टें आन इन इंविटेंट इमीज तो ताइमस दे साइज अप अब प्लेस्ट आइट मींस हमें इसमें निकलना यू अब दियां से देखें कुस्टन हमें दिया क्या गया है इसमें दिया गया द्यान रहे इसमें M की वैल्यू माइनस की 2 है इन्वर्टेड इमेज 2 टाइमस दी साइज अब दी ऑब्जेक्ट इसका फर्मूला हम जानते माइनस के वी अपॉन यू माइनस से मैनस काट देंगे तो वी बराबर आजाएगा हमारा 2 यू हमें याद होना चाहिए हमें मेरा फर्मूला जब हम लगाएंगे बन अपॉन है बराबर बन अपॉन भी प्लस के बन अपॉन यू जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें सॉल्व करने पे एप की वैल्यू मालूम है बी की वैल्यू टू यू है और यू हमें यू है तो जब हम इसमें से U solve करेंगे तो हमसे U ही पूछा है तो U solve करने पर आएगा अंसर इसका D Next question is 83 The focal length of lens depends on Lens की focal length किस-किस property पर depend करती है तो option is D Next question is 84 A parallel beam of light is incident on a converging lens parallel to its principal axis as we move away from the lens on the other side of its axis than the intensity of light अगर हमारे पास कोई भी रे एक हमारे पास lens है अगर उस lens के पास अगर parallel हमारी रे जाती है principal axis के as we move away from the lens on the other side of its principal axis अगर हम लेंस से रेज को दूर ले जाते हैं तो हमारी light की intensity पर क्या फरक पड़ेगा तो पहले increase करेंगे and then decrease so option is D next question is 85 using a concave lens sorry using a convex lens a clear image of candle flame is produced on a screen how many other clear images can be received on this screen if only the lens is to be shifted तो answer is 85 पर B next question is a convex lens of power P is immersed in a water how will its power change अगर हम अपने lens को पानी में डोबो देते हैं तो इसकी power पर क्या आसर पड़ता है so option is C decrease power decrease कर जाती है उसकी next question is 87 which of the given can produce a virtual image larger in size than the object so हमें जो अब्जेक्ट से बड़ी image दिखाई दे यह property है convex lens के next question is 88 यह lens है यह power of plus 0.5 D it is तो हमें इतना पता होना चाहिए power किस में positive होती है तो यह positive होती है हमारी convex lens में and इसकी जो focal length आएगी वो आएगी 2 meter so option is B a diverging lens will produce diverging lens जो हमारा क्या produce करता है so option A cable virtual image so करेगा next question is 90 refractive index हमारा जो refractive index है इसमें से कौन सा option सही होगा तो does depends on the wave length of light used बिलकु सही हमारी wave length पे depend करता है next question is which of the given is not paired correctly तो इसमें से कौन सा option सही नहीं होगा तो option is D next question is 92 in order to obtain a magnification of minus 0.6 विदा कौन के मरे the object must be placed beyond the option is D beyond the center of curvature next question is which statement is true for the reflection of light reflection of light के लिए इनमें से कौन से स्टीटमेंट सही होगा तो the angle of incident and reflection are equal बिलकुल होगा option 93 के दोनो i is equal to r next question is 94 the image shows reflection of light on a mirror एक हमें डाइग्राम दिया गया है इस डाइग्राम के तुरू हमें देखना option क्या सही होगा based on the image what can be inferred incident ray option is B incident ray normal to the mirror at the point of incident and reflected ray all lie in the same plane next question is 95 the image shows the path of incident ray to a concave mirror इसमें हमें मालुम है कि जो हमें ये mirror दिया है कौन के mirror है इसमें parallel हाती है तो हमें मालुमें कहां से होके जाएंगे हमारी focus से होके और जब focus से होके जाती है तो वो हमारी parallel होती है तो कुछ डाइग्राम F and C के बीच बनेगा हमारा तो इसका 95 का option is C next question is 96 so an object is placed near a concave mirror at a distance of one-fourth of radius of curvature of a concave mirror which ray diagram shows the incident rays reflected rays and position and the image of the form इसका कहने के मतलब यह है कि हमारा कोई object है उसको हम lens के पास रखते हैं और radius of curvature का कितना ऐसा है बन-fourth अब दी कौन camera इसमें इनमें से incident ray reflected ray and position and nature of image फॉर्म इनमें से कौन सा डाइग्राम हमारा सो करेगा सो हमें समझना होगा कि जितना भी जो भी हमारे R दिया है और जो F होता है वो R का आधा होता है तो ध्यान देखो तो इसमें जो focal जो दिया है object वो one-fourth दिया है अगर object one-fourth दिया है तो मतलब F ना तो R के पास होगा ना F वो object का होगा हमारा F और P के बीच अगर हम question को द्यान से देखें second option में B के पास है C option में हमारा object C and F के बीच है and D option में infinite पे है सो हमारा A के option बज़ता है कौन सा A 96 का option is A is correct 97 97 which image represents the path of incident and reflected ray from a convex mirror when an image object is placed at infinity हाँ इस question में जो हमारा object है वो हमारा infinite पे रखा हुआ है तो infinite पे रखा है तो हमारी image कैसे बनेगी अगर आपको याद हो image जब हमारी parallel आती है तो वो कुछ ऐसे जाती थी नॉर्मल से ऐसे कुछ तो option is गलत and next option is B option B को अगर आप देख हो ध्यान से तो हमारी जो image है parallel आईगी तो इतना तर्माला हों वो focus से बोके जाएगी so option is B is the correct next question is 98 a student studies that convex mirror always from virtual image irrespective of its position what causes the convex mirror to always from a virtual image जब reflected ray मिलेंगे ही नहीं तो हमारी image virtual बनेगी so option 98 का एह है because the reflected ray never intersect हमारी जब reflected ray मिलती ही नहीं तो हमारा image कैसी बनेगी बर्चुकर next question is 99 a student conduct an activity using a con camera with focal length of 10 cm he placed the object 15 cm from the mirror where is the image likely to form हमारी image कहा बनेगी द्यान से देखें आप question को focal length दी है con camera con camera में focal length जो लेते हैं किस में लेंगे minus में an object भी दिया है इसका मतलब यू दिया है उसने आपको और यू किसमें दिया है minus में में इन question में सबसे यादा है sign convention sign convention जरूर याद रखना चाहिए अगर sign convention में थोड़ी सी भी गलती होई तो हमारा पूरा question क्या हो जाता है गलत हो जाता है आता हुआ question हमसे गलत हो जाता है कौन के mirror है कौन के mirror हमें हमसे F दिया है U दिया हमसे पूछा है B तो हमें मालम है की value आएगी माइनस का 30 cm जब माइनस का 30 आया है तो इसका मतलब यह है कि यह mirror के front में बनता है तो option is D is the correct next question is 100 Reka placed a juice bottle at a distance of 20 cm in front of a convex mirror which has a focal length 20 cm where is the image likely to fall इस question में भी आपसे आपसे क्या पूछना चाहरा है वो B ज्यान से देखें आप इसमें जो U दिया है कौन वे U दिया है आपका माइनस में and F दिया है इसमें प्लस 20 cm हम मालम है lens formula होता है बन अपन F ब्रावर बन अपन B माइनस का बन अपन U जब हम इस question को solve करेंगे तो जो B आएगा B आएगा मारा प्लस का 10 cm याज दिया है Option 100 is C Next Question 101 22 Sunil conducts an activity using an object of height 10 cm and a convex mirror of focal length 20 cm है ही प्लेश्ट दा ऑब्जट ही प्लेश्ट एट डिस्टेंस ऑफ ट्वंटी संट्विटर इन फ्रेंट आफ दी मिरर वाट इस लाइकली टू भी हाइट ऑफ दी इमीज प्रेडिश्ट इस कोश्चन में जो है हाइट पूछी गई है इमीज की तो हम कैसे सॉल्व करेंगे थोड़ा सा अप्रोच लगेगी इसमें देखते हैं को थे सो हमें डाटा दिया गया है कि एचुदिया है ध्यान से गर वह देखें तो एचुदिया है हमको प्लस टेंट सेंटिमीटर कॉण्वेक्स मेरे और फोकल लेंद्द अगर हम कॉणवेक्स मिरर की बात करें तो कॉन तो Convex Mirror की Focal Length जो F होगी वह भी आपकी प्लस का बीस होगी एन ऑब्जक्ट जो यू दिया है वो दिया आपको माइनस की पीस आप से पूचा है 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 तो हमें मालूम है यहां से हम क्या निकालेंगे आप बी निकालते हैं तो बन अपोन F भाबर बन अपोन बी प्लस का बन अपोन जू जब बैल्ली रखेंगे हम तो यहां से हमारी बीकी वैलियू आइगी बेखर का 10 प्लस टेन सेंटिमेटर मालूम है हमें M बराबर ही अपॉन हो बराबर मैनस के बी अपॉन यू जब हम इससे सॉल्व करेंगे तो हमारी ही की वैल्लिव आ जाएगे फाइब सेंटिमेटर सो अप्शन इस भी बैली पुट करने पर इसका आंसर आएगा प्लस फाइब सेंटिमेटर नेक्स्ट कोस्टन इस वन जीरो टो कोस्टन नेक्स्ट एक सो दो में बोलना चाह रहा है कि दाइमेज सूच दी पाथ आफ लाइट ट्रेवलिंग थ्रो एक ग्लास लेव म हमारी जो ग्लास लेव मैं जो लाइट का जो पाथ ही वो कैसे दिखा इधिरा आएगा आउ सिसका आँसरिज the change in the density of the median next question is 103 next question is 103 a student studies that speed of light in air km per second whereas that of a speed in glass glass SLAM is 33,000,000 km per second and glass SLAM is 1,097,000 km per second what causes the difference in the speed of light in these 2 million the next question is 104 4, the speed of light in air, whereas the speed of light in water, mass of the refractive index, refractive index का हमारा एक फर्मूला है, mu बराबर c upon b, c है 3 into 10 to power 8, and b है 2.26 into 10 to power 8, जब हम इसे solve करेंगे तो इसका answer आएगा 1.32, option is c, option is c, next question is 105, Rahul conducts an experiment using an object of height 10 cm and a concave lens with focal length 20 cm, the object is placed at a distance of 20 cm from the lens, can the image be formed on a screen, Rahul को एक experiment करना चाता है, जिसमें lens लेना चाता हो, concave lens, object की height at 10 cm, object की height at 10 cm and focal length है, आपकी 20 cm, the object is placed distance 20 cm from the lens, lens से object को रखा जा रहा है 25 cm तो वो पूछना चाहरा है क्या एक हमारी जो image है वो बन पाएगी या नहीं, तो option is c, no, as the image formed will be virtual, next question is 106, 106, a student conducts an experiment using a convex lens of focal length 20 cm and object of height 15 cm, he placed the object 25 cm from the lens, can the image be formed on a screen, yes, because image is real, next question is 107, X07, Raki conducts an experiment to produce an image of an object on screen which is placed 20 cm from the lens, she uses a convex lens of focal length 15 cm for the experiment where source she placed the object in order to produce the sharpest image, 107 में अगर हम ध्यान से देखें तो उसने हमें object distance क्या होगी, तो हमें मालों में lens formula है, तो lens formula क्या होता है, बना पून है, बना पून, बना पून, बना पून, बना पून, बना पून, इन image of an object is produced on a screen which is about 36 cm. सेंटिमीटर यूजिंग एक कॉन्वेक्स लेंस दा इमेज प्रोड्यूजड वाई इस एबाउट थी ताइमस दा साइज अब दी ऑब्जेक्ट वाट इस साइज अब दी ऑब्जेक्ट हमें कोशन जो दिया गया है तो ध्यान से देखें तो जो 36 सेंटिमीटर है वह हमारी इमेज के लिए दिया गया है तो हम बात करें तो भी हमारा कितना है इसमें 36 सेंटिमीटर है और जब एन दिया है तो एम कितना दिया हमको 3 टाइम फ्री टाइमस मींस है चाहिए अपाउब और इसका फरूॉलोर होता है भी एकॉन यू अब हमों बी एम दिया है 3 और अभी की वेल्यू है चतीस तो चतीस अपन यू बराबर तीन से जम्में से काटूंगा तो मेरा आजाएगा अंसर इस बार है बार है वो भी किस का रहा है प्लस का तो option is correct 109 an object of height 10 cm is placed in front of a convex lens having focal length of 12 cm the object is placed at a distance of 36 cm in front of the lens how many times is the image likely to be magnified तो हमसे पुछाना चाहरा है कि हमारी जो image वो कितना बड़ी है या छोटी है how to calculate हमें से कैसे calculate करेंगे तो हमें ध्यान देना होगा कि जो इसमें focal length कितनी दी गई है इसको हम ले लेंगे sign minus के साथ एंड यू दिया गया है हमको minus के साथ 36 हमें formula मालूम है बन अपॉन है बरावर बन अपॉन B minus के बन अपॉन यू जब हम इसे solve करेंगे तो बी की value यहां से आजाएगी minus के 18 cm जब हम इसमें magnified लगाएंगे तो minus के बी अपॉन यू तो minus के बी minus के 18 एंड यू की value आपकी minus के 36 जब हम इसे कारते हैं तो हमारा आता है 1y2 तो option is A 109 का option is A 11010 A student conducts an experiment using a convex lens he places the object at a distance of 60 cm in front of the lens and observe that the image is formed at a distance of 30 cm behind the lens what is the power of the lens हम से पूछना क्या चाहरा है power आप पावर हम निकालने के लिए हमें पता होना से हमें पहले focal length निकालनी पड़ती है तो हम द्यान से देखें तो हमें क्या-क्या दिया है यह देखते हैं हमको यह क्या यू कितना दिया है minus के 60 cm एंड भी दिया है तो हमें लेंस है तो लेंस वाला फॉर्मूला लगा दें समें हम लोग क्या आपक्स लेंस बन अपन एब्रावर बन अपन भी माइनस के बन अपन यू जब हम यहां से सॉल्व करेंगे तो हमारी जो एफ है वह आएगा हमारा 20 cm एंड हमसे पूछा है पावर पावर होता है वेल्यू 2020 से अगर हम हंड्रेड में भाग दें तो हमारा डिवाइड देने पर आएगा फाइव डायोक्टर ऑप्शन इस सी तो आई होफ दोस्तों उम्मीद करता हूं यह आपके एक्जाम के लिए इंपोटेंट कोश्चन है मैंने बहुत कोशिस किये कि इंपोटेंट अप्लोड करने की ओके थैंक यू धन्यवाल